Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम ये वाला प्यारा सा ब्यूटीफुल knitting पैटर्न बनाना सीखेंगे। केवल आठ सिलाई में बनने वाला ये डिज़ाइन है। बनाने में ये बहुत आसान है और इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पे बना सकते हो अपने। इसे आप लेडीज़ कार्डिगन पे बनाइए, लेडीज़ स्वेटर पे, बेबी स्वेटर पे, जेंट्स स्वेटर पे, किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। टोटल एट रो का ये डिज़ाइन है। आठ सिलाइयों में ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है और डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने फंदे नाइन के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि नौ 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 करके हमने फंदे लेने। छः फंदों का ये डिज़ाइन है और तीन फंदे यहाँ बीच में मैंने दो डिज़ाइन के बीच में मैंने एक गैप डाला है, तो ये तीन फंदों का है। तो इस तरह से ये नौ फंदे हो गए, छः और तीन नौ। तो इसी तरह से आपने नौ नौ करके फंदे डालने हैं और लास्ट में आपने पाँच फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। पूरी सिलाई में पाँच फंदे एक्स्ट्रा, बाकी बीच में जितने भी फंदे होंगे वो नौ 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 करके हमने लेने हैं, ठीक है। ये देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखाई देता है और ये इसकी फ्रंट साइड है। तो चलो इसे फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पर ट्वेंटी थ्री स्टिचेस यानी तेईस फंदे मैंने इस पर डाले हैं। नौ दूनी अट्ठारह, दो डिज़ाइन मैं आपको इस पर बना के बताऊंगी। अट्ठारह फंदे तो मैंने डिज़ाइन के लिए डाले हैं और तीन फंदे एक्स्ट्रा हैं, तो इस तरह से ये पांच फंदे एक्स्ट्रा हैं, तो इस तरह से ये तेईस फंदे हैं, ट्वेंटी थ्री स्टिचेस। पहली सिलाई हम सीधी तरफ से बनाएंगे, यानी कि राइट साइड से। फर्स्ट रो हमने बनानी है। टोटल दस आठ सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। एट रो का ये रिपीट पैटर्न है। जो आठ सिलाइयाँ मैं बना के बताऊंगी उन्हीं आठ सिलाइयों को बार बार हमने रिपीट करना है, ठीक है। तो देखिए पहला फंदा एस स्टिच है, इसे सीधा उतारेंगे, इसके बाद धागा आगे कर देंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट हो गया है। एक, दो और तीन। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा हमने पीछे कर देना है, ठीक है। इसके बाद हम छह फंदों पे धागे को डबल करके इस तरह से सिलाई को इस तरह से डबल सिलाई पे इस तरह से धागे को डबल करके करेंगे और इस तरह से सीधा बनाएंगे। छह फंदों को हमने ऐसे करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। देखिए एच को छोड़ के तीन फंदे उल्टे बनाए हैं, एक, दो, तीन फंदे उल्टे बनाए हैं और छह फंदों पे इस तरह से डबल करके धागा करके बनाना है हमने, ठीक है। फिर से इसी को ही रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे और छह फंदों पे डबल करके बनाना है। एक, दो और तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे करके छह फंदों पे इस तरह से डबल करके बनाएंगे। धागे को सिलाई पे दो बार इस तरह से घुमाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो इस तरह से यहाँ पे दो डिज़ाइन यहाँ पे बन चुके हैं। अब तीन फंदे उल्टे, इस तरह से करते करते लास्ट में तीन फंदे हमारे उल्टे आएँगे और एस स्टिच आएगा, इसे सीधा बनाएँगे। तो पहली सिलाई हम इस तरह से बनाएँगे, तीन फंदे उल्टे, छः फंदों पे डबल करके धागा घुमाना है, दो बार सिलाई पे तीन फंदे उल्टे और छः फंदे ऐसे, ठीक है। अब देखिए सेकेंड रो बैक साइड, दूसरी सिलाई हमने उल्टी तरफ से कैसे बनानी है। पहला फंदा एस स्टिच है, इसे उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। जो तीन फंदे हमने यहाँ से उल्टे बनाए हैं उन्हें पीछे से उल्टे बनाए हैं, उन्हें इस साइड से सीधे बनाएंगे। एक, दो और तीन, धागा आगे कर देंगे। अब ध्यान से देखिएगा, जो ये छह फंदे हमने डबल करके बनाए हैं, इन छह फंदों को हम इस तरह से लूज़ करेंगे, इन्हें अनफोल्ड करेंगे। छह फंदे देखिए इस तरह से, एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे इस तरह से अनफोल्ड करके वापस हमने सिलाई पे डालना है। वापस सिलाई पे लेंगे, इस तरह से वापस सिलाई पे लेंगे छः फंदों को। अब देखिए एक दो और तीन, चौथे नंबर के फंदों को इन तीन फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे रखेंगे और इसे उल्टा बुनेंगे। फिर पांचवें फंदे को लेंगे, इसे भी ऐसा ही बुनेंगे उल्टा। फिर छठे फंदे को लेंगे, इसे भी उल्टा बुनेंगे। अब जो ये तीन फंदे बचे हैं ना, इन तीनों फंदों को भी उल्टा ही बनाना है। टोटल ये छः फंदे हैं, तो छः फंदों का यहाँ पे ये डिज़ाइन हमने इस तरह से बनाना है। फिर से रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ लेंगे। छह फंदे जो हमने ये डबल करके बनाए हैं इन्हें इस तरह से खोलेंगे, इन फंदों को देखिए इस तरह से ये लूज़ हो जाएंगे। वापस हम लेफ्ट वाली नीडल में लेंगे इन फंदों को और चौथे नंबर के फंदे को, चौथे नंबर के फंदे को लेंगे और इसे यहाँ पे निकाल के इस तरह से उल्टा बुनेंगे। फिर पांचवें फंदे को भी इसी तरह से उल्टा बुनेंगे, छठे फंदे को भी लेंगे, इसे भी उल्टा ही बनाएंगे इस तरह से। अब ये तीन फंदे जो बचे इन्हें भी एक एक करके हमने उल्टा बनाना है। अब धागा पीछे करेंगे, जो तीन फंदे हमने उस साइड से उल्टे बनाए हैं उन्हें इस साइड से सीधा बनाना है। धागा अपनी तरफ लेंगे, एस स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तो इस तरह से ये हमारी सेकंड रो यहाँ पे बनेगी। थर्ड रो देखिए राइट साइड, तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, पहला फंदा एस स्टिच है, इसे सीधा ही उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे। जो ये तीन फंदे उल्टे हम बनाएंगे इन्हें हमने हर बार इस तरफ से उल्टा ही बनाना है, ठीक है। अब धागा पीछे कर देंगे। अब देखिए जो ये छह फंदों का डिज़ाइन है, इनमें से दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं, दो फंदे उल्टे बनाने हैं और दो फंदे सीधे बनाने। तो देखिए दो फंदे सीधे बनाएँगे, धागा अपनी तरफ लेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे करेंगे, फिर दो फंदे सीधे बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे नौ फंदों का डिज़ाइन, तीन फंदे उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे और दो सीधे। इसी को ही हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है थर्ड रो पे। देखिए तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ करके दो उल्टे, फिर धागा पीछे करके दो सीधे। तो इस तरह से हमने थर्ड रो बनानी है राइट साइड से। लास्ट में हमारा तीन फंदे उल्टे आएँगे और ए स्टिच को सीधा बनाएँगे। तो ये यहाँ पे हमारी थर्ड रो इस तरह से बनेगी। फोर्थ रो बैक साइड, पहला फंदा ए स्टिच, इसे उल्टा उतारेंगे। जो देखिए तीन फंदे ये सीधे दिखाई दे रहे हैं, इन्हें सीधा ही बुनेंगे। एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ लेंगे, दो उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे करके दो सीधे बनाएँगे, फिर धागा आगे करके दो फंदे उल्टे बनाएँगे। तो देखिए यहाँ से लेके और यहाँ तक ये नौ फंदों का डिज़ाइन है। तीन सीधे, दो उल्टे, तीन, दो सीधे और दो उल्टे। इन्हीं को ही हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है फोर्थ रो में। फिर से देखिए तीन सीधे, एक, दो, तीन सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे। ऐसा करते करते लास्ट में हमारे चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे सीधे और ए स्टिच उल्टा। तो ये हमारी यहाँ पे चार सिलाई पूरी हो गई। अब पांचवी सिलाई हमने थर्ड रो जैसे बनानी है। यहाँ पे एच को छोड़ के तीन उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, फिर तीन उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, फिर तीन उल्टे। इन इसी सिलाई को हमने जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगा उसे हमने वैसे ही बनाना है। तो देखिए एस टी सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, सॉरी तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, फिर धागा पीछे की तरफ करेंगे, दो सीधे। इसी को ही हमने फिर से रिपीट करना है। तीन उल्टे, एक, दो, तीन उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, फिर धागा पीछे, दो सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे। ए स्टिच को सीधा बनाएँगे। तो ये हमारी फिफ्थ रो यहाँ पे ऐसे बनेगी। अब देखिए six row back side, back side में भी हमने वैसे ही करना है, जो फंदा हमें जैसा दिखाई देगा उसे हम वैसा ही बनाएँगे। तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो सीधे, सॉरी तीन सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे, धागा पीछे, फिर दो सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो उल्टे और तीन सीधे। और स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तो ये हमारी यहाँ पे छः सिलाई होगी। सातवीं सिलाई भी हमने वैसे ही बनानी है, तीन उल्टे दो सीधे, जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगा उसे हमने वैसे ही बनानी है। सेवेंथ रो और एट्थ रो, जो फंदा हमें जैसे दिखाई देगा उसे हम वैसे ही बनाएंगे, ठीक है। इन दो सिलाइयों को बनाने के बाद आपको बताऊंगी। ये देखिए मैंने दो सिलाइयाँ और इस पे लगा ली हैं, टोटल आठ सिलाइयाँ हो चुकी हैं ये, और ये डिज़ाइन भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ से लेके यहाँ तक ये छः सिलाइयाँ हैं और दो सिलाइयों का ये डिज़ाइन है, ठीक है। दो सिलाइयों का डिज़ाइन है और एक दो तीन चार पाँच छः, छः सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, तीन उल्टे, इस तरह से ये छः सिलाइयों का ये डिज़ाइन है और दो सिलाइयों में हमारा ये वाला डिज़ाइन डलता है। टोटल एट रो का है। फिर से देखिए पहली सिलाई यहाँ पे डालते हैं। पहली सिलाई मैं आपको फिर से रिपीट करके बता रही हूँ। तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे। जो हमने यहाँ पे पहली सिलाई लगाई थी ना, यही लगा रही हूँ यहाँ पे मैं। छह फंदों पे इस तरह से डबल करके बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और छः। छः फंदों पे इस तरह से डबल करके धागा करना है हमने, सीधा बनाना है। अब तीन फंदे उल्टे, एक दो और तीन, धागा पीछे, फिर से छह फंदों पे डबल करके बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। इस तरह से फिर से हमने इसे रिपीट कर, कर रहे हैं। और धागा आगे करके तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन और स्टिच सीधा। तो इस तरह से ये यहाँ पे पहली सिलाई हमने यहाँ, मैंने यहाँ पे डाली है। अब देखिए दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा स्टिच से उल्टा उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ लेंगे। अब देखिए छह फंदे जो हमने इस तरह से डबल करके बनाए थे उन्हें हम खोलेंगे पहले, एक दो तीन चार पाँच और छः। ये देखिए छः फंदे, छः फंदों को वापस लेफ्ट नीडल में डालेंगे एक, दो, तीन और चौथे फंदे को इस तरह से यहाँ पे लाके उल्टा बुनेंगे। फिर पांचवें फंदे को लाएँगे, इन फंदों के ऊपर से लाते हुए इस तरह से बुनेंगे। फिर छठे फंदे को भी इसी तरह से बुनेंगे। अब जो ये तीन फंदे हैं, इन तीनों फंदों को हमने एक एक करके उल्टा बनाना है। एक, दो, तीन, इस तरह से ये टोटल छः फंदे हमने बना लिए हैं। फिर से बनाएँगे तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। धागा अपनी तरफ़ लेंगे, छह फंदे खोलेंगे जो डबल वाले हैं, इन्हें हमने अनफोल्ड करना है। इस तरह से छह फंदे वापस लेफ़्ट नीडल में लेंगे। एक, दो, तीन और चार। चौथा फंदा इन तीनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे रखेंगे और इसे इस तरह से बुनेंगे। फिर पांचवा फंदा, फिर छठा फंदा, अब ये तीन फंदे, एक, दो और तीन। इस तरह से ही हमने बनानी है। दोबारा सेकंड रो में यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं। फिर लास्ट में तीन फंदे सीधे और ए स्टिच को उल्टा बनाएँगे। तो देखा आपने, इतना आसान डिज़ाइन है। ये देखिए इसकी राइट साइड से इस डिज़ाइन का लुक कितना प्यारा सा ये डिज़ाइन। इस तरह से छोटे छोटे ब्लॉक्स बन के आते हैं। ये छोटी छोटी डिप्पी टाइप की बन के आती है। तो बनाइए अपनी डिज़ाइन, अपने प्रोजेक्ट पे इस डिज़ाइन को और कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। बहुत ही आसान है, बिगनर्स भी इस डिज़ाइन को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching friends, bye bye.